जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम करने वाले हैं समान्य हिंदी, यानी कि आपके ग्रामर के क्वेश्चंस करने वाले हैं। और आपके देखिए कि आज का टॉपिक क्या रहेगा। तो प्रीवियस पार्ट का आपने टॉपिक देखा था कि एक वचन, बहुवचन एंड आपके देखे तो लिंग, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, इनसे क्वेश्चन आपने किए थे और उसी के कुछ क्वेश्चंस आपके रहेंगे। और आपके आगे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो कारक से रिलेटेड हम करेंगे। विद आपके डिफिनेशन भी सभी देखेंगे, क्योंकि डिफिनेशन से भी क्वेश्चन बन जाते हैं और आपके एक एक कारक के एग्जाम्पल के थ्रू कि कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सब चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। आज हमारा सेट फाइव है। इसके पहले के सेट अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको यहाँ पे आई बटन मिल जाएगा। आई बटन पे क्लिक करके आप सभी सेट यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इसी के साथ हमारा आज का पहला क्वेश्चन। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग कौन सा है आपके इनमें से। एक मैंने आपको ट्रिक बताई थी, अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो आप सभी आसानी से आंसर कर सकते हैं कि आपको क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं। देखिए क्वेश्चन आपको बनते हैं या तो आपको बताना है पुल्लिंग या तो बताना है आपको स्त्रीलिंग, ठीक है। तो इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे। अब पुल्लिंग को आपको क्या मान के चलना है, जो भी आपको ऑप्शन दिए गए हैं उसमें आपको देखना है, अगर उन ऑप्शन को बोलने पर ऐसा लग रहा है कि ये सही है, यानी कि जैसे कि बाजार होता है, बाजार होती है, या आपके देखिए बिंदु होता है, बिंदु होती है, तो पुल्लिंग में आपका होता है और पुल्लिंग में आप स्त्रीलिंग में आपके देखिए तो होती है, ऐसा मान के आपको आंसर करना है और आप आसानी से आंसर कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट आपके जो आंसर है वो आपके करेक्ट होंगे। देखिए जैसे बाजार, बाजार होती है, क्या ऐसा बोलते हैं आप कभी कि बाजार होती है, बाजार होता है, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पुल्लिंग हो जाएगा। जैसे कि बिंदु होती है, ऐसा क्या बोलते हैं, नहीं बोलते हैं, बिंदु होता है, ठीक है, तो ये आपका पुल्लिंग हो जाएगा। बुढ़ापा होती है, ऐसा क्या बोलते हैं, नहीं बोलते हैं, बुढ़ापा होता है, ठीक है। बट बरसात होता है, ऐसा क्या बोलते हैं, नहीं बोलते हैं, बरसात होती है, तो बरसात होती है यानी कि क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। यही आपको बताना था, स्त्रीलिंग इनमें से बताना था और आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर है आप सभी को? कोई भी डाउट अगर आपको किसी क्वेश्चन पे रहता है तो आप सभी कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, खुद से आप सभी आंसर कीजिएगा। निम्नलिखित में पुल्लिंग इनमें से कौन सा है? इनमें से पुल्लिंग आपका इनमें से कौन सा है, दिए गए ऑप्शंस में से आपका राइट आंसर हो जाएगा option C. Option C correct answer है। लोभ होता है, लोभ होती है नहीं बोलते हैं, लोभ होता है, ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। निम्नलिखित में से पुल्लिंग कौन सा है आपके इनमें से? राइट है आप सभी का। देखिए लालच, लालच होता है, किसी भी व्यक्ति को लालच होता है ऐसा बोलते हैं, किस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा लालच है, बहुत ही लालची व्यक्ति है ऐसा बोलते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं बोलते हैं कि लालच होती है, ठीक है। तो लालच होता है अगर हम देखें यहाँ पे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। निम्नलिखित में से पुल्लिंग कौन सा है आपके इनमें से?
दिए गए ऑप्शंस में से जैसे शरण होता है, शांति होती हो, होता है, नहीं होगा, शांति होती है, शरण होती है, ठीक है, शिकायत होता है नहीं बोलते हैं, शिकायत होती है, तो ये सभी क्या है, ये आपके देखे तो स्त्रीलिंग है, बट शरबत होता है, ठीक है, शरबत होता है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। जो मैंने आपको ट्रिक बताई, अगर आप उस ट्रिक को सही से एनालाइज कर सक पाएंगे तो आप सभी हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर करेंगे और आपके फुल मार्क्स आएंगे। निम्नलिखित में से पुल्लिंग कौन सा है आपके दिए गए ऑप्शंस में से? क्वेश्चन फाइव, पुल्लिंग बताना है, यानी कि पुल्लिंग का क्या होता है, होता है देखना है आपको। जैसे शराब होता है, अभी आपको बताया, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें शाखा होता है, शराब होती है, शाखा होती है, किसी भी बैंक की शाखा होती है, ऐसा बोलते हैं, ऐसा नहीं बोलते हैं कि ये आपके एग्जाम्पल एसबीआई बैंक की शाखा है, ठीक है, किसी भी बैंक की शाखा होती है तो वो आपकी क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। शक्ति, शक्ति आपके देखे तो होती है, ठीक है। सम्मान, सम्मान होता है, किसी व्यक्ति का कहीं जाने पर सम्मान होता है, ऐसा बोलते हैं। तो आपका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन डी पुल्लिंग। क्लियर है सभी को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। उससे पहले कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy पे आप सभी के लिए MPPSC के नोट्स आप सभी यहाँ पे वेबसाइट पे एक्सप्लोर कर सकते हैं, नोट सेक्शन पे, एप्लीकेशन पे। And new year new resolution new goal, 23% का डिस्काउंट आपके लिए Unacademy लेके आए, जिसमें कि रिजॉल्व 2023 कोड अप्लाई करके आप सभी MPPSC and MP VYAPAM and आपके MPPEB के सब्सक्रिप्शन पे आप सभी एंड एनी अदर किसी भी कैटेगरी का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं सभी पे आपको 23% का डिस्काउंट मिलेगा रिजॉल्व 2023 कोड अप्लाई करके। जनवरी मंथ के आप सभी बैच देख सकते हैं, 5 जनवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहे हैं, दिन दिसंबर मंथ के बैच देख सकते हैं, MPPEB and VYAPAM का जेल पर ये सभी बैच, ग्रुप 4 का बैच, दिन आपके प्रीलिम्स एंड मेंस का बैच 22 दिसंबर से 15 दिसंबर से, ये सभी बैच चल रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। निम्नलिखित में से पुल्लिंग कौन सा है आपके इनमें से? क्या ट्रिक है आपके लिए पुल्लिंग में? आपको ये देखना है उस ऑप्शन को देखते हुए कि होता है सही आपके सही हो रहा है आपके ऑप्शन के साथ या होती है। जैसे कि हाथी होती है, ऐसा कभी सुना है आपने कि हाथी होती है? ऐसा कभी सुना है आपने? नहीं सुना है। हँसी होती है, होली होती है, ठीक है, हरियाली होती है। हाथी जो है ना आपका, ये हाथी होता है, ठीक है, पुल्लिंग हो जाएगा। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताना है, जैसे कि ये आपको दिया गया टोपी पुरानी है, इस शब्द में इस शब्द का लिंग बताना है आपको किसके अंतर्गत आएगा, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग, किसके अंतर्गत आएगा आपका ये शब्द टोपी पुरानी है, ठीक है, क्या हो जाएगा, स्त्रीलिंग आएगा, दोनों नहीं आएगा। आप सभी सही ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें ज़्यादा लोग आपके यहाँ पे सी ऑप्शन करेंगे, बट अगर हम देखें राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है, स्त्रीलिंग होता है, ठीक है, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है आपके इनमें से, दिए गए ऑप्शंस में से?
राइट है आप सभी का। देखिए स्त्रीलिंग पूछा गया है तो हिम्मत होती है, किसी भी व्यक्ति की हिम्मत है यानी कि हिम्मत होती है, हिम्मत होता है ऐसा नहीं बोलता, ठीक है, हिम्मत होती है। ऑप्शन आपका राइट आंसर है बी। स्त्रीलिंग बताना था, हिम्मत होती है। संयम होता है, संयम होता है यानी पुरुष, ठीक है, पुल्लिंग हो जाएगा। चाक्षुक होती है, पनघट होता है, चाक्षुक होता है, ठीक है, तो ये आपके देखें तो पुल्लिंग हो जाएगा। हिम्मत जो है ना होती है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है आपके दिए गए ऑप्शंस में से? जैसे अफवाह, अफीम, उबटन, धड़कन। क्या हो जाएगा? उबटन। उबटन जो है ना, उबटन आपके होता है। अफवाह होती है बोलते हैं, अफीम होती है, धड़कन होती है, ठीक है, किसी व्यक्ति की धड़कन होती है। तो यहाँ पे देखिए तो उबटन जो है होता है। सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। सेम ट्रिक सभी क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे और इनसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते भी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा, देवर शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? देवर शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके दिए गए ऑप्शंस में से? स्त्रीलिंग रूप बताना है तो देवरानी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी आपका आसान सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके? अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके इनमें से? ठीक है, आप सभी का राइट आंसर है, क्या हो जाएगा? अध्यापिका। अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? अध्यापिका हो जाएगा आपके, अध्यापिका। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके? कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके इनमें से? राइट है आप सभी का। देखिए कवित्री नहीं होगा, जो लोग ए ऑप्शन कर रहे हैं बिल्कुल गलत है आपका, ए ऑप्शन वाले बिल्कुल गलत हैं। आपका राइट आंसर क्या होगा? कवयित्री। कवयित्री आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? कवयित्री। चलिए नेक्स्ट है, कीजिएगा खुद से आंसर। गायक का स्त्रीलिंग रूप क्या है आपके इनमें से? विद आपको डिटेल भी बताया जाता है जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। गायक का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा? एंड अगर आपने अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो आप सभी शेयर कर दीजिएगा, जिससे इसी तरह से सीरीज आपको मिलती रहेंगी। गायक का स्त्रीलिंग रूप क्या है आपके इनमें से? गायक का हो जाएगा गायिका, गायिका, ठीक है। गायक का क्या हो जाएगा आपका? गायिका। ऑप्शन डी आप सभी का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट, जेठ का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके इनमें से? स्त्रीलिंग रूप आप सभी को बताना है और आपका राइट आंसर हो जाएगा जेठानी, ठीक है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। ये तो आपके नॉर्मल यानी कि आपके देखे तो आसान से क्वेश्चन है, ऑप्शन डी आप सभी का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, नायक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा आपके इनमें से? नायक शब्द का अभी आपको मैंने बताया, अभी मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में किया, ठीक है। इसी तरह से नायक शब्द का अगर हम देखें क्या हो जाएगा, तो नायक शब्द का हो जाएगा नायिका, गायक का गायिका, ठीक है।
नायक का नायिका, ऑप्शन सी आप सभी का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोर इनमें से कौन सा लिंग है आपका? भोर कौन सा लिंग है आपके इनमें से, दिए गए ऑप्शंस में से, तो ये आपका हो जाएगा भोर होती है, ठीक है, स्त्रीलिंग हो जाएगा। ऑप्शन भी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाज कौन सा लिंग है आपका? पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, नपुंसक लिंग है? लाज, तो लाज होती है, ठीक है, ऑप्शन बी आप सभी का करेक्ट आंसर है दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है, बी आंसर आप सभी का राइट आंसर है। क्लियर है आप सभी को ये क्वेश्चन? चलिए अब हम शुरुआत करते हैं कारक से, और आज के कुछ बेसिक क्वेश्चन रहेंगे, डिफिनेशन रहेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें कारक किसे कहते हैं, तो एक बार मैं आपको डिफिनेशन बता देता हूँ। अगर हम बात करें यहाँ पे कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में उसका संबंध जो है वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले, संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप में उसका संबंध जो है वाक्य के दूसरे शब्दों से पता चले, विशेषकर क्रिया से अपना जो संबंध प्रकट करते हैं वो क्या कहलाते हैं? वो आपके कारक कहलाते हैं। और हिंदी में अगर हम देखें कारक के प्रकार कितने हैं, कारक आपके आठ प्रकार के होते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि कारक कितने प्रकार के होते हैं, तो आठ प्रकार के होते हैं। जो कारक के चिन्ह होते हैं उन चिन्हों की अभी हम बात करेंगे। जो कारक के चिन्ह होते हैं उन चिन्हों को क्या कहा जाता है, तो आप सभी याद रखिएगा, इन्हें कहा जाता है विभक्ति। इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है विभक्ति। कारक के जो चिन्ह होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा विभक्ति कहा जाता है, ठीक है। चलिए हम क्वेश्चन कर लेते हैं आज। जो क्रिया की उत्पत्ति में सहायक हो, जो क्रिया की उत्पत्ति में सहायक हो उसे क्या कहा जाता है आपके? अभी मैंने आपको डिफिनेशन बताई, जो क्रिया की उत्पत्ति में सहायक होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है कारक। उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें कहा जाता है कारक। कारक कितने प्रकार के होते हैं? तो आठ प्रकार के होते हैं। कारक के चिन्ह को क्या कहा जाता है? कारक के चिन्ह को विभक्ति कहते हैं। क्लियर आप सभी को? Option first. The next question है कि क्रिया के करने वाले को क्या कहते हैं आपके इनमें से? क्रिया के करने वाले को, क्रिया के करने वाले को इनमें से क्या कहा जाता है? देखिए क्रिया के करने वाले को, देखिए संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिसके द्वारा क्रिया के करने वाले का बोध होता है कि कौन कर रहा है, वो क्या कहलाएगा? तो यानी कि क्रिया को करने वाला ही क्या कहलाएगा? कर्ता कहलाएगा आपके, जिसे आप क्या कहते हैं? कर्ता कारक, ठीक है। इसका चिन्ह क्या होता है? तो सबसे पहले तो इसका आंसर देख आप सभी जान रखिएगा, कर्ता। क्रिया के करने वाले को क्या कहते हैं? कर्ता, ठीक है, कर्ता कारक कहलाता है। इसका चिन्ह क्या होता है? इसका चिन्ह याद रखिएगा नहीं होता है।
कर्ता ने, ठीक है, कर्ता ने कर्म को करण से, अभी हम आगे देखेंगे सब कुछ। तो कर्ता ने, इसका चिन्ह क्या होता है, ने होता है। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। जैसे एग्जाम्पल देखें कि राम ने गाना गाया या श्याम ने गाना गाया, तो इसमें चिन्ह क्या मिल रहा है, ने मिल रहा है। यही वर्तमान और भविष्य में क्या होता है, ये जो ने शब्द है ये एक तरह से ने विभक्ति का लोप हो जाता है जब हम वर्तमान की या भविष्य की बात करेंगे। जैसे कि राम गाना गाता है, तो यहाँ पे ने आपका विलोप हो गया, यानी कि नहीं मिल रहा है आपको, ठीक है। इसी तरह से आपके देखें तो क्रिया को करने वालों को क्या कहते हैं, तो कर्ता कहते हैं। इसका चिन्ह क्या होता है, तो ने होता है, कर्ता ने। चलिए नेक्स्ट है, जिस पदार्थ पर कर्ता की क्रिया का फल पड़े, या पदार्थ या संज्ञा सर्वनाम कुछ भी कह सकते हैं आप, पदार्थ की जगह में संज्ञा सर्वनाम आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो जिस संज्ञा सर्वनाम पर क्रिया का एक तरह से क्रिया का फल पड़े, क्रिया का फल पड़ता है, उसे क्या बोलते हैं, उसे कर्म कारक, वह कर्म कारक कहलाता है। क्या कहलाता है, कर्म कारक कहलाता है। इसका चिन्ह क्या होता है, तो इसका चिन्ह याद रखिएगा को होता है, ठीक है। कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को, तो कर्ता का ने और कर्म का को, इसका जो चिन्ह होता है जिसे आप विभक्ति कहते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस शब्द की सहायता से क्रिया का व्यापार होता है, जिस शब्द से क्रिया का, जिस साधन से क्रिया करता है, या आपके देखिए उस साधन कोई अगर हम देखें तो इनमें से क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है आपके करण। इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं करण। जैसे इसका चिन्ह क्या होता है, इसका चिन्ह होता है से, ठीक है। तो कर्ता ने, पहला आपने देखा कर्ता ने कर्म को करण से, क्लियर है, करण से, ठीक है। जैसे कि आपके राम कलम से लिखता है या श्याम कलम से लिखता है, कोई भी एग्जाम्पल आप समझने के लिए ले सकते हैं। तो से जो शब्द आ रहा है, चिन्ह जो आ रहा है, ये एक तरह से क्या बताता है आपके करण कारक, यानी कि जिस शब्द की सहायता से क्रिया का एक तरह से व्यापार होता है, या आपके देखें तो क्रिया करता है, जिस साधन से क्रिया करता है, ये आप कह सकते हैं वो आपके करण कहलाता है। इसका चिन्ह क्या होता है, तो याद रखिएगा सी होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सभी डेफिनेशन आप एक एक करके देख रहे हैं, उसके पार्ट कारक के, जिसके लिए क्रिया की जाती है या जिसे कुछ दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, उसे कहते हैं संप्रदान, ठीक है। उसे क्या कहते हैं, संप्रदान। इसका अगर हम देखें चिन्ह क्या होता है, तो के लिए, इसका चिन्ह क्या होता है, के लिए। अभी तक आपने कितने चिन्ह देखे, कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, संप्रदान के लिए, तो संप्रदान का क्या हो जाएगा, के लिए इसका चिन्ह होता है, ठीक है। जैसे कि माँ ने बच्चों के लिए खाना बनाया, ठीक है, एग्जाम्पल आप यहाँ पे उदाहरण आप समझ सकते हैं, माँ ने बच्चों के लिए खाना बनाया, या सुनील ने मनीष के लिए कुछ लाया, जैसे कि कंप्यूटर लाया या कुछ भी लाया। तो एक तरह से क्या शब्द आ रहा है, के लिए, चिन्ह क्या आ रहा है, के लिए, यानी कि कारक का वह स्वरूप जिसके लिए कर्ता काम करता है उसे ही हम क्या कहते हैं, संप्रदान कारक कहते हैं। तो आपको चिन्ह यहाँ पे याद रखना है, तो आपके संप्रदान के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, संज्ञा तथा सर्वनाम के जिस रूप से उससे किसी का अलग होना, जैसे कि डरना, उत्पन्न होना आदि पता चलता है, उसे क्या कहा जाता है। एक तरह से अलग होने का अर्थ, अलग होने के अर्थ में अगर हम देखें, अलग होने के अर्थ में अगर हम बात करें यहाँ पे, इसे कहते हैं अपादान। इसका चिन्ह क्या होता है, इसका चिन्ह से ही होता है, से ही इसका चिन्ह होता है। और किसका होता था, करण कारक का होता था, ठीक है, करण कारक का चिन्ह जो है से होता है। पर यहाँ पे जो अपादान के लिए जो ये से चिन्ह है, ये अलग होने के अर्थ में होगा। ये आपके एक तरह से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अलग होने के अर्थ में इसका चिन्ह होता है से। जैसे कि पेड़ से पत्ता गिरता है, पेड़ से पत्ता अलग हो रहा है, ठीक है, तो अलग होने के अर्थ में इसका चिन्ह है से। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर है। क्लियर है, आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा अगर आप ये दो सीरीज यहाँ पे दो वीडियो आप देख लेते हैं, इसके बाद एक वीडियो और आएगा इसका, तो आपका ये कंप्लीट टॉपिक हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस संज्ञा सर्वनाम से किसी दूसरे शब्द का संबंध या लगाव जान पड़े, दूसरे शब्द का संबंध या लगाव जान पड़े, एक तरह से संबंध का बोध होता है, संबंधता का बोध होता है आपके, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखिए इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम, नाम से ही पता चलता है, इसे कहते हैं हम संबंध। और इसका चिन्ह क्या होता है, इसका चिन्ह होता है का हो गया, की हो गया, फिर के हो गया, रा हो गया, री हो गया, रे हो गया। तो इस तरह के आपके देखिए, जैसे कि हम उदाहरण में देखें कि जैसे कि राम की पुस्तक खो गई, ठीक है, राम की पुस्तक खो गई, तो आपको की शब्द मिला, ये चिन्ह हो गया किसका, संबंध का, किसी से संबंध बता रहा है, ठीक है। तो कारक के जिस रूप में वाक्य में, जिस रूप से वाक्य में संबंधता का बोध हो वह क्या कहलाता है, वह संबंध कारक कहलाता है। क्लियर है, ऑप्शन डी आप सभी का राइट आंसर। इसका चिन्ह याद रखिएगा, काकी की, काकी के या रारी रे, ये आपके आता है संबंध, संबंध कारक का। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं और लास्ट क्वेश्चन आज के सेट का। इसका नेक्स्ट पार्ट आप सभी देख लेंगे तो नेक्स्ट पार्ट देखने के बाद आपका ये कंप्लीट हो जाएगा टॉपिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि क्रिया या आधार को सूचित करने वाली जो संज्ञा या सर्वनाम के स्वरूप को क्या कहा जाता है। यानी कि कारक के जिस रूप से उस स्थान या आधार का बोध हो जहां पर क्रिया हुई है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं अधिकरण। उसे क्या बोलते हैं, अधिकरण। इसका चिन्ह क्या होता है, इसका चिन्ह होता है में या पर। इसका चिन्ह होता है में या पर। जिस आपके जो प्रश्न आगे बनेंगे, जो हम उन प्रश्नों को करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कहाँ पे कैसे ये बताना है, ठीक है, वो हम नेक्स्ट वीडियो पे करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें कि वायुयान आकाश में उड़ रहा है या कुएं पर पानी कौन भर रहा है, तो ये में और पर शब्द है आपका, ये चिन्ह किसका हो गया, ये अधिकरण का हो गया। एक लास्ट कारक बचा हुआ है संबोधन कारक, जो हम नेक्स्ट सीरीज में करेंगे और फिर हम सभी क्वेश्चंस की मिक्सअप प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। इतनी चीज़ें आप सभी को क्लियर है। किसी भी क्वेश्चन पे अगर आपको डाउट लग रहा है तो आप सभी कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड इस वीडियो को सीरीज शेयर जरूर करें अपने सभी दोस्तों के साथ। देखिए रैपिड रिवीजन बैच आपका चल रहा है एट दिसंबर से चल रहा है, mp patwari का बैच ट्वेंटी एट नवंबर से चल रहा है। टेस्ट सीरीज भी आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, फ्री एंड प्लस क्लासेज मिल रही है, लाइव क्विज मिल रहा है, प्रैक्टिस क्वेश्चन मिल रहे हैं, टेस्ट सीरीज मिल रही है, ठीक है। तो ये सब कुछ आपको मिलने वाला है। आप सभी ज्वाइन करें, कोड यूज करें रिजॉल्व ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री या M P exams ten, any code आप सभी अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ढेर सारी सीरीज़ आपकी आने वाली है, जितने आपके एग्ज़ाम यहाँ पे चल रहे हैं सभी एग्ज़ाम के लिए, तो ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.